नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे Hiatus Hernia के बारे में। इसके क्या types हैं, इसके Symptoms क्या हैं, इसके कारण क्या हैं, इसे हम डायग्नोज कैसे करते हैं और इसे हम ठीक कैसे कर सकते हैं। क्योंकि इस वीडियो में सिर्फ हम Type1 Hiatus Hernia की बात करेंगे और उसके Symptoms और उसकी Treatment Lax LES के साथ ओवरलैप करती है, तो Lax LES और Type1 Hiatus Hernia को हम एक जैसे ही इसमें एक्सप्लेन करेंगे। Hiatus Hernia का मतलब क्या है कि स्टमक जो नॉर्मली abdominal organ है, यानी कि हमारे डायफ्राम के नीचे होता है, वो अगर पुल होकर चेस्ट में चला जाए तो इसे हम Hiatus Hernia के नाम से जानते हैं। हाइटस इसलिए क्योंकि जो रास्ता है जहाँ से फूड पाइप थॉरेक्स में से एब्डोमेन में आती है उसे हाइटस के नाम से जानते हैं और इसीलिए Hiatus Hernia इसका नाम दिया गया है। इसके types क्या हैं? Type 1 में स्टमक पुल होकर चेस्ट में चला जाता है और Type 2 में स्टमक पेट में ही रहता है, लेकिन उसका एक पार्ट यूजुअली जो फंडस उसका ऊपर का हिस्सा है वो हाइटस में से चेस्ट में चला जाता है, लेकिन इन दोनों में से Type 1 ज़्यादा कॉमन है। Type 3 में इन दोनों का कॉम्बिनेशन है और Type 4 में अगर कोई और ऑर्गन भी हाइटस में से चेस्ट में जा रहा है तो उसे हम Type 4 के नाम से जानते हैं। क्योंकि Type 1 सबसे ज़्यादा कॉमन है तो इस वीडियो में हम Type 1 की ही बात करेंगे। Lax LES का मतलब है कि जो लोअर ईसोफेजियल स्फिंक्टर है, जहाँ से जब हम खाना खाते हैं वो रिलैक्स होता है और उसके बाद वो बंद हो जाता है ताकि खाना वापस ना आए, उसे हम लोअर ईसोफेजियल स्फिंक्टर कहते हैं। और अगर वो ढीला हो जाए तो उसकी वजह से खाना रिफ्लक्स होता है और इसके Symptoms भी Type 1 Hiatus Hernia की तरह ही हैं। Hiatus Hernia के Symptoms क्या होंगे? जैसे कि हमने बताया कि स्टमक पुल होकर कुछ हद तक चेस्ट में चला गया है, जो लोअर ईसोफेजियल स्फिंक्टर है वो प्रॉपरली काम नहीं करता, चेस्ट का प्रेशर नेगेटिव होता है, तो सांस लेने के साथ साथ नेगेटिव प्रेशर की वजह से और बैड LES की वजह से खाना या एसिड वापस चेस्ट की तरफ ट्रैवल करता है फूड पाइप के अंदर। कि पेशेंट को फील होता है कि कुछ खाना या एसिड वापस उसकी चेस्ट की तरफ जा रहा है और हो सकता है कि थ्रोट में आ जाए और कुछ कुछ पेशेंट्स को इसकी वजह से वॉमिटिंग भी होती है। और अगर थ्रोट में आने के बाद ये एयर पाइप में चला जाता है तो पेशेंट को कफ हो सकता है और अलग-अलग रेस्पिरेटरी Symptoms भी हो सकते हैं। इसके अलावा पेशेंट फील करते हैं कि लेटने पे ये Symptoms बढ़ते हैं क्योंकि ये काम नहीं कर रहा स्फिंक्टर आपका, और जैसे ही हम लेटते हैं तो ग्रेविटी के कारण खाना या एसिड वापस मुंह की तरफ आने लगता है। पेशेंट को अपर एब्डोमेन में हैवीनेस और रेट्रोस्टर्नल बर्निंग फील हो सकती है। इसके अलावा पेशेंट को वॉमिटिंग जैसा फीलिंग हो सकता है, यानी कि नोजिया हो सकता है, और चेस्ट के Symptoms जैसे होर्सनेस ऑफ वॉइस, बार बार निमोनिया होना, ये भी पेशेंट फील कर सकते हैं। कुछ पेशेंट्स इसकी पेन को अपने कार्डियक पेन की तरह फील करते हैं, जैसे हमें हार्ट की वजह से पेन होता है तो कुछ पेशेंट्स वैसी फीलिंग भी फील कर सकते हैं। बात करेंगे कि Hiatus Hernia के क्या कारण हो सकते हैं। वेल, हर एक पेशेंट में इसका ठोस कारण ढूंढ पाना ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा खाना खा रहे हैं जो स्टमक की कैपेसिटी के बियॉन्ड है, बार बार ज़्यादा क्वांटिटी में खाना खाने से भी स्टमक का प्रेशर ज़्यादा होने से भी ये वाल्व ख़राब हो सकता है और खाना ऊपर को आना स्टार्ट हो सकता है। इसके अलावा अगर पेट का प्रेशर बढ़ रहा है, जैसे कि हम हैवी वेट लिफ्टिंग करते हैं, बहुत पुरानी कफ है, कॉन्स्टिपेशन है, या फीमेल्स में चाइल्ड बर्थ है जिससे कि पेट का प्रेशर बढ़ रहा है, या ओबेसिटी है जिसमें पेट में फैट ज़्यादा है और प्रेशर ज़्यादा है, तो इनसे भी रिफ्लक्स होने का चांस बढ़ सकता है। Hiatus Hernia से क्या-क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं? अगर ये बहुत देर तक रिफ्लक्स होता रहे तो इसके कुछ कॉम्प्लिकेशंस हैं, जैसे कि बार-बार एसिड ऊपर आने की वजह से फूड पाइप में जलन हो सकती है, उसकी सिकुड़न हो सकती है जिसको हम स्ट्रक्चर के नाम से जानते हैं, और उसके बाद खाना नीचे जाना मुश्किल हो जाता है, या बार-बार रिफ्लक्स होने की वजह से इस एरिया में कैंसर भी डेवलप हो सकता है। बार-बार थ्रोट की इरिटेशन होने की वजह से होर्सनेस ऑफ वॉइस होना, ये सब भी देखा जा सकता है। Hiatus Hernia में क्या टेस्ट किए जाते हैं? जब आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो ये सारे Symptoms देखकर यूजुअली जो फर्स्ट बेसिक स्पेसिफिक टेस्ट है वो एंडोस्कोपी है। एंडोस्कोपी यानी कि हम मुंह के रास्ते एक स्कोप अंदर डालेंगे जिसकी टिप पर कैमरा रहेगा और उससे हम आपकी पूरी की पूरी फूड पाइप, आपका ईसोफेजियल गैस्ट्रिक जंक्शन यानी कि जो वाल्व आपके फूड पाइप और स्टमक के बीच में है उसे देख सकते हैं, पूरा स्टमक देख सकते हैं और छोटी आंत का पहला हिस्सा भी देख सकते हैं। तो इससे हमें आइडिया लग जाता है कि जो स्फिंक्टर है वो कितना लूज़ है और अगर स्टमक एब्डोमेन से निकलकर चेस्ट में आ गया है यानी कि Hiatus Hernia है तो हम उसकी लेंथ भी नाप सकते हैं। क्योंकि ये टेस्ट रियल टाइम है यानी कि डॉक्टर्स अपने हाथ से कैमरा घुमा रहे होते हैं, तो जो डॉक्टर इसे कर रहे हैं वही बेस्ट जज कर सकते हैं कि आपका Hiatus Hernia का क्या स्टेज है और इसमें किस ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। तो बेस्ट है कि जहाँ से आपको इलाज करवाना है या इसकी सर्जरी अगर करवानी है तो उन्हीं के थ्रू आप ये एंडोस्कोपी कराइए ताकि इसका बेस्ट रिजल्ट आपको मिल पाए। अगर डॉक्टर्स को एंडोस्कोपी पे Hiatus Hernia का शक पड़ता है या लैक्स एलियस का शक पड़ता है तो उसी टाइम पर आपको एसिड ऊपर आता हुआ देखना इम्पॉसिबल है। तो इसके लिए एक 24 आवर पीएच मीट्री या इम्पीडेंस मीट्री का टेस्ट किया जाता है, यानी कि एक छोटा सा कैथेटर आपके नोज़ के थ्रू इंसर्ट किया जाएगा और वो 24 घंटे आपके इसोफेगस यानी फूड पाइप के अंदर रहेगा और उसका एक टिप स्टमक के अंदर भी होता है ताकि हम 24 आवर्स में नाप सकें कि कितना एसिड स्टमक में बना और वो कितनी बार फूड पाइप में आया और कितनी देर वो फूड पाइप में रहा। और उसके साथ साथ एक आपको बटन दिया जाएगा जिसे आप प्रेस करेंगे, जिससे हम कोरिलेट कर पाएंगे कि जब आपने बटन प्रेस किया उस टाइम में जो आपको Symptoms थे वो एसिड रिफ्लक्स की वजह से हुए या नहीं हुए। तो एक ऑब्जेक्टिव टेस्ट है जिसमें हम प्रूव कर सकते हैं कि वाकई आपका एसिड रिफ्लक्स जो है वो नॉर्मल पॉपुलेशन से ज़्यादा है और आपको ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। इसके बाद एक मैनोमेट्री टेस्ट होता है जिसमें कि फूड पाइप की हम पावर देखते हैं कि फूड पाइप में जो पेरिस्टालसिस है यानी कि जो, जो उसमें शक्ति है मूवमेंट की वो नॉर्मल है या नहीं। क्योंकि हम इस ऑपरेशन के बाद आपका स्फिंक्टर को टाइट कर देते हैं तो अगर आपकी फूड पाइप की पावर नॉर्मल नहीं है तो उससे प्रॉब्लम आ सकती है, आपका खाना नीचे उतरने में दिक्कत हो सकती है। इसीलिए मैनोमेट्री बिफोर फंडोप्लिकेशन सर्जरी ज़रूरी माना जाता है ताकि हम देख सकें कि आपकी फूड पाइप की कितनी पावर है और उसी हिसाब से इस स्फिंक्टर को टाइट कर सकें। इसके बाद कुछ रूटीन ब्लड टेस्ट और एक्सरे, ईसीजी वगैरह होते हैं, पेट का स्कैनिंग होता है जो बाकी किसी भी पेट के ऑपरेशन के लिए हम नॉर्मली करवाते ही हैं। हम इसकी ग्रेडिंग भी कर सकते हैं, जिसे कि हिल्स ग्रेड के नाम से जाना जाता है। ग्रेडिंग करने के लिए हम एंडोस्कोप को स्टमक में डालते हैं और उसके बाद उसे रोटेट कर लेते हैं ताकि जिस रास्ते से वो स्टमक में गया है उसी को वो अपने आप देख सके। जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हैं, ग्रेड वन में एक प्रोमिनेंट म्यूकोजल फोल्ड रहता है और एंडोस्कोप के अराउंड जो स्फिंक्टर है बिल्कुल टाइट रहता है। ग्रेड टू में ये हल्का सा लूज होता रहेगा बीच बीच में और बीच बीच में दोबारा से टाइट हो जाएगा और जो फोल्ड है वो भी लेस प्रोमिनेंट हो जाएगा, यानी कि स्टार्टिंग स्टेज है जी ई आर डी की और hiatus hernia की या Lax एलियस की। ग्रेड थ्री में ये परमानेंटली लूज रहता है, म्यूकोजल फोल्ड भी नहीं दिखता और ग्रेड फोर में ये इतना लूज है कि जब हम दोबारा रिट्रोफ्लेक्स व्यू से देखते हैं तो स्टमक में से ही हमें फूड पाइप भी दिखने लगती है, क्योंकि अब ये इतना ज़्यादा लूज हो गया है। हम hiatus hernia को कैसे ठीक कर सकते हैं? अगर आपके Symptoms इतने ज़्यादा हैं कि दवाइयों से कंट्रोल नहीं हो रहे हैं या आप दवाइयों पर डिपेंडेंट हो गए हैं और दवाई छोड़ते ही Symptoms वापस आ रहे हैं, या फिर आपको कोई कॉम्प्लिकेशन हो गया है जैसे कि प्री मैलिग्नेंट डिजीज़ जैसे बैरेट्स इसोफेगस या कोई स्ट्रक्चर जैसा बन रहा है, या आपकी लाइफ इतनी ख़राब हो गई है कि डिस्पाइट ऑल ट्रीटमेंट्स आप ज़िंदगी को प्रॉपरली नहीं जी पा रहे हैं, तो इसी कंडीशंस में आप इसकी सर्जरी करवा सकते हैं और इससे छुटकारा पा सकते हैं। Hiatus hernia को ठीक करने के लिए फंडोप्लाइकेशन नाम का ऑपरेशन किया जाता है, जो कि मोटा मोटा दो प्रकार का है, फुल फंडोप्लाइकेशन और पार्शियल फंडोप्लाइकेशन। इसका मतलब है कि फुल फंडोप्लाइकेशन में हम जो स्टमक का फंडस है उसे 360 डिग्री पूरा रैप करके लोअर इसोफेगस के राउंड लपेट देंगे ताकि एक नया वाल्व क्रिएट हो जाए। जबकि पार्शियल फंडोप्लाइकेशन में ये फुल 360 डिग्री ना कर कर थोड़ा कम किया जाता है ताकि रिफ्लक्स भी ठीक हो और ये वाल्व बहुत ज़्यादा टाइट भी ना हो। फुल फंडोप्लाइकेशन का फ़ायदा यह है कि इससे रिफ्लक्स दोबारा होने का चांस बहुत कम रहेगा, रिजल्ट्स अच्छे होंगे, लेकिन खाना जो नीचे उतर रहा है वो भी थोड़ा दिक्कत कर सकता है, इसीलिए सभी टेस्ट देखकर ही इसका डिसीजन लिया जाता है। पार्शियल फंडोप्लाइकेशन में रिफ्लक्स हो सकता है कि उतना अच्छा ठीक ना हो, लेकिन खाना नीचे उतरने में उतनी दिक्कत नहीं आएगी। सो अगेन सभी टेस्ट देखकर, पेशेंट का प्रोफाइल देखकर तभी डॉक्टर्स डिसाइड करते हैं कि किस पेशेंट में कौन सा फंडोप्लाइकेशन बेस्ट रहेगा। सभी फंडोप्लाइकेशन ऑपरेशन दूरबीन से किए जाते हैं, कोई मेजर कट नहीं आएगा, बहुत छोटे छोटे होल से ही हम कैमरा डालकर और अपने इंस्ट्रूमेंट्स डालकर ऑपरेशन कर सकते हैं। सबसे पहले हम जो लोअर इसोफेगस है उसे आसपास के स्ट्रक्चर से फ्री करते हैं और जो स्टमक और इसोफेगस चेस्ट में चले गए हैं उनको वापस अब्डोमेन में वापस लेकर आते हैं और इसके बाद जिस रास्ते से वो वापस चेस्ट में चले गए थे उसे बंद करते हैं ताकि ऑपरेशन के बाद ये फिर से वापस ना जाएं और इसके बाद हम फंडोप्लिकेशन बनाते हैं। ये बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड सर्जरी है, इसमें कोई भी मेजर कटिंग नहीं होती और पेशेंट बहुत जल्दी रिकवर करते हैं। विद इन सेम डे या नेक्स्ट डे वो घर जा सकते हैं। पहले एक हफ़्ता एटलीस्ट हम उन्हें लिक्विड Diet पे रखते हैं ताकि जो भी स्वेलिंग है इस ऑपरेशन के अराउंड वो सारी धीरे धीरे रिजॉल्व हो जाए।
और उनका खाना फंसे नहीं। उसके बाद जैसे जैसे वो खाना टॉलरेट करते हैं हम उन्हें सेमी सॉलिड और उसके बाद नॉर्मल सॉलिड डाइट पर ले आते हैं। ध्यान बस यही रखना है कि बहुत ज़्यादा स्पाइसी चीज़ें ना खाएं और खाने की क्वांटिटी को बहुत ज़्यादा ना रखें, ताकि जो पहले गलती की है जिसकी वजह से Hiatus Hernia हुआ है वो दोबारा हम ना करें और हमारी लाइफ नॉर्मल रहे। ऑपरेशन के बाद जो रिफ्लक्स की प्रॉब्लम है वो यूजुअली इमीडिएटली ठीक हो जाती है। नेक्स्ट डे ही पेशेंट्स फील करते हैं कि अब उन्हें रिफ्लक्स नहीं हो रहा, लेकिन क्योंकि इस वेल्व को टाइट किया गया है इसलिए डाइट पहले कुछ दिन लिक्विड और सेमी सॉलिड रखी जाती है, क्योंकि उन्हें फील हो सकता है कि खाना खाते हुए खाना चेस्ट के अंदर फंस रहा है और इसीलिए अगर हम डॉक्टर्स की सलाह मानेंगे तो ये खाना आराम से निकलता रहेगा और आप धीरे धीरे रिकवर करते रहेंगे। ज़्यादातर पेशेंट्स टू वीक से लेकर टू मंथ्स तक अपने नॉर्मल खाने पे आ जाते हैं और अपनी नॉर्मल एक्टिविटीज़ बड़े अच्छे से करने लगते हैं। एंड में बात करेंगे कि Hiatus Hernia से कैसे बचा जा सकता है। बस जो हमने रिस्क फैक्टर्स बताए उन्हें आप अवॉइड कीजिए। खाने की क्वांटिटी को बहुत ज़्यादा ना रखिए। यूजुअली एक नॉर्मल एडल्ट को डेढ़ से दो रोटी के ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती और अगर आप चार पाँच रोटियां खा रहे हैं तो उसकी क्वांटिटी को कम कीजिए। अगर आपका वेट ज़्यादा है तो वेट को कम कीजिए। कोई भी कंडीशन जिससे एब्डोमेन का प्रेशर बढ़ रहा है, जैसे कि क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन, क्रॉनिक कफ या बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करना, उससे अगर ये Symptoms हो रहे हैं तो उन्हें भी अवॉइड कीजिए। आई होप कि ये वीडियो देखकर आपको Hiatus Hernia और Lax LES के बारे में काफ़ी अच्छा आइडिया लगा होगा। दोनों के सिम्टम एक जैसे हैं, ट्रीटमेंट भी एक जैसा है और आप या आपके अराउंड कोई इससे परेशान है तो अपने एक नज़दीकी डॉक्टर से सलाह कीजिए और जल्दी ही इससे छुटकारा पाइए। If you think this video makes a difference to your life, kindly like, share and subscribe, and we wish you a very healthy life. Thank you.